और यहां देखो बाई क्या क्या चीज मिले वाह आलू और खिरिकंडू और साथ में ककडी वाह वाह पहाडू की पहली ककडी सीजन की बाई विल्कुल पानी आने बैठगे मौ में तोड़े विर पका तो क्या ही चमतकार है बाई परकृतिका है ना कभी धूफ हो रही तो कभी बारिस लगेगी वाह यह तो अलू सब एंजाएं यह तो लाखा है यह दोको भाई सुवर ने पूरा उधार उधार के रखावा है और अलू उपरी पड़े हुए है यह दोको ऐसे खाके रखे हुए सुवर ने सामने कर्तिक स्वामी की पहाड़ी पे आप लोगों को नजर पर आ रहा होगा तो यहां पर यह पढ़ रखा है इंदर धनुस तो बारिस को रोकने वाला इंदर धनुस पढ़ चुका है बाकी उपर यूपर चार और प्यारे बादल चाहे हुए हैं विको विचिन अच्छा तो यह दोको मैं सुवर ने आलू की खेती पूरी बरबाद क हैं और बारिस हाँ तो ऑपर से जो लेगा नीचे से वो ढूने पर लगे हुए है अभी भयानक वाली बारिस मशेह है और चमतकार तो यह है नीचे कितनी भयानक वाली बारिस मन स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में एक और नए संदार ब्लॉग में दोस्तों सुबह के साड़े आठ हो चुकी है और मेरे ब्लॉग के सुरुवात भी हो चुकी है बागी दोस्तों आज के ब्लॉग की सुरुवात भी अपने घर गाओं से हो रही है बागी कल में मार्केर से घर आगे था तो आज अभी फिर से ब्लॉग की सुरुवात हो रही है तो मैंने सुचा क्यों आप लोगों को फिर से वीडियो के माध्यम से दिखा दिया जाए पहाड़ी लाइप इस्टाइल कैसे क्या क्या होता है घर गाओं में बागी दोस्तों मौसम की बात को तो मौसम कुछ क्या हो रहे तो कुछ एसा हो हो रहरा है कोई भी फियू नजरन नहीं unsere बाहरे से मौसम बिल्कुल ध्यक्त हो रहा है और साथ में आलो भी हो रहा है तो कुछ ऐसा और पहाड़ो का माहल चारोर का बाकि इस साइट राजमा की पौदे हैं और चारोर का भ्यू कुछ ऐसा नजर आ रहा भई बिल्कुल कोहराई कोहरा चारोर नजर आ रहा है बाकि दोस्तों चाई नस्था करने के बाद अभी मैं गोसला पे आगया हूं तो यहाँ पे मैंने कुछ दिखाए था आपने को दिखाए था को कुछ पोधे तो अपने आपी खड़े हो गए हैं लेकिन कुछ पोधे हैं मक्य के पूरी त्रो scheint टूट गए हैं और वो नीचे हो गए हैं कुछ कुछ तो सूगने भी बैठ गये हैं और इस साइड भी तो कापी सारा नुकसान हुआ था तो अभी भी मक्का के जो पौदे हैं वो कुछ-कुछ टूटी रखे हैं बागी कुछ-कुछ तो अपने आपी खड़े हो गए थे जो मलब जो नौरमल नीचे हुए थे तो वह तो के चलते हैं रास्ते पर आगे धारे तक वहां से उनको चरा चुरा के तो अपने गाईना अभी यहां पर चर रहे हैं बाकि चांदु भैसी यहां पर गास खा रहे हैं और बैल यहां पर जा रहे हैं बिलकुल मस्तमार के गास चरने पर लगे हुए हैं और सामने बादल क्या करें आप गोड़नु क्या बाहत कर आए तो भाई साई यां पर देखो भाई आलु खन रहे हैं विकाव भीचिन अच्छा तो यह देखो मैं शुवर ने आलु की खेटी पूरी बरबात करके हैं और भाई साई यां पर उपर से जो मिलेगा नीचे से वो ढूनने पर लगे हैं तो किसी को आलू चाहे होगे तो बताना भाई शाब के बहुत आप बहुत अर्थ बाई साब तो कल आ रहे रहे रोंग्रूर से लो बाईशाब यां पर पूर्थी नेगी भीदय को लगी हुए है गशेरी हाथ लो रहे ओ गशेरी तो सबी लगे वे अपने अपने काम में दिखा दो नियो बैराइटी खिरिकंडु बीचे और एक यह आजा काँ पे मिली था इसका आरी देखा आकार तो भाई साथ यहां पे लगे वे बाई आलु खन्ने पर और यहां देखो भाई क्या क्या चीज मिले वाह आलु और खिरिक भाई भाई वाह पहाड़ू की पहली ककड़ी सीजन की भाई विलकुल पानी आने बैठगे मुह में तोड़े विर तोड़ा पका तो भाई साब की यह ककड़ी रखी हुए हैं अपनी दीदी सिस्टर के लिए तो इस यूए से इसको हम खाएंगे नहीं हाँ अगली ककड़ी हमारी सिदा है ना बाकि सुवर ने पूरा बराबर कर दिया सुवर ने ना खेद पूरा बरबाद कर दिया बाई है अलो भी निकल ले बाकि यहां पर भी काफी बड़े बड़े रगले हो रके हैं रगले बोले तो बेल ना लगले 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 अब मैं बोला हो रगले भी थे पर इस पर किर कंडे होने वाले मुझे पता है रगले लगले रगले हिंदी तो हमें आती नहीं ज्यादा पर बोल लेते फिर और यहां पे कड़ी यहां पर कड़ी यहां पर यह कड़ी जो आख तुपन चो छो कि यहां पर देख लो किसी को चाहिए होंगा तो बता नहीं से यह बेज़ देगा तुम्हें थापी को कोजी बात कुना है जो मिली रहे चूँ है यह मिला कुपूर मुत्ता है यह तो अल्लू सब एंजाएं यह जाएं यह तो यह दोगो बैए सुवर ने पूरा उधाड़ उधाड़ के रखावाए और आलो उपर ही पड़े हुए है यह दोगो ऐसे खाके रखे हुए सुवर ने यह का पाड़ों का पाड़ों में एक चीज की दिखाते बिल्कुल सुवर की पूरा बर्बाद कर देते हैं के तो इस तो हिंदी तो पतानीन वह बोलते है सोलो बोलते हैं मेंटमे हैं तो व। लोकार भेत्ट काटे हो के मृट्रके वपार केशचोस कैई। दूस्तव ग्ायों को चराचुरा के मैं घर लिया पैड़े हो और दोपर का खाना बनाने का टाइम भी हो गया है तो मैंने अभी चामल भी बना दिये हैं चुले में और माब बना रही हैं दाल तो तब तक मैंने सोचा मैं थोड़ा नहा के आता हूं ठंडे ठंडे पांडे दोस्तों अभी मैं नहा के घर पे आ गया हूं और बारिस भी शुरू हो गई हैं बाकी माने अंदर चकी लगार के हैं गया हूं पीछने वाली और जैसे ही मैं घर पे आया हैं वैसे ही बारिस भी शुरू हो गई हैं और खाना भी बन गए हैं तो पटापट से खाना खाते हैं स अभी भाहनक वाली बारिस शुरू हों गए हैं और चमत कर तो यह है यह दोएको उपर देखो आसमान पूरा खाली-खाली ओर हो रख कैहा है और नीचे कितनी भाहनक वाली घाली और नीचे कितनी है लगी भाइच थाली में रख दिया हैं तो चावल हैं और चॉंसा हैं तो चॉंसे भात का आज आनन्द लेंगे बाकी मा भी बहार गई थी गोसाला तो मा भी भीग गई हैं बारिस में है ना और बाहर का मौसम दिखाऊं तो यह देखो बाई कुछ ऐसा दिख रहा है बार लगातार बारिस लगी वी हैं और उपर देखो आस्मन में बिलकुल पार अच्छाएं तो जैसे खाना खाके में बाहर आया बाहर देका धूब लगी वी यह देखो तो क्या ही चमतकार है बाई परकृतिका है ना कभी धूफ हो रही तो कभी बारिश लगए दोस्तों सामके पौने पांच हो गए हैं तो अभी माने चाई बनाई है तो मस्त मार के गरमा गरम चाई पीते हैं बाकी अभी तक मौसम थोड़ा साफ हो रगा था और अभी फिर से बुना माननी शुरू हो है लेकिन उस साइट उपर उपर काले काले बादल लगे हैं और इस साइट खुला हूर का पूरा मोसम और हमारी चांदू भैस छोट रखी ती रास्ते पर घास खाने के लिए वह भी जराने बेढ़िया आवज करते करते हैं चाई पीने के बाद दोस्तों अभी मैं गोसला पर आ गया हूं तो यहां पर माने गाय भैसों को बाहर निकाल के रखा हुआ था बाकि अभी हलकी फुलकी बारिस लगी हुए है थोड़ा देर पहले तक तो तेज बारिस लगी थी लेकिन अभी थोड़ा कम हो गए हैं तो इस वह से मैंने अभी चाता भी रख लिया है तो अभी हमारे वाली साइट तो हलकी फुलकी बारिस हो रही है दोस्तों बाकि उस साइट दो को भाई यहां हो रही है भैनक वाली बारिस जहाए आप लोगों को अंधेरा अंधेरा नजर आ रहोगा बिलकुल इस साइट तो यहां भैनक वाली बारिस हो रही है जो कर्तिक स्व इंद्र धनुस तो बारिश को रोकने वाला इंद्र धनुस पढ़ चुका हैं बाकी उपर यूपर चार और प्यारे प्यारे बादल चायवे हैं और इस साइट अपने गाई और अपनी चांद उभैसी चरने पर लगाई गाईों को लेके दोस्ताइबी मैं घर वापस आगया हूं दोस्तों गाई गोई चराके और एक पानी का गिलन लिया के अभी मैं घर पर आगया हूं बाकी अंधेरा भी होने ही वाला हैं लगबग चारों और से चींचीं की आवाज सुनाई दे रहे होगे आप लोगो तो धिर जरू सब्सक्राइब कर देना तो दोस्तों मिलते हैं आपको अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारा जय देव्भू मुत्राथन जय बाबा खेदार हरर मादे बाबाय टाता टेक केर हस्ते रहे हैं और मुस्क्रात रहे झाल जय दे रहे हैं झाल